इस बार साल 2020 में कई अजीबोगरीब घटनाएं हो रही हैं। इस बार पूरे साल में लगभग छह ग्रहण भी लगने वाले हैं। हाल ही में 5 जून को चंद्र ग्रहण था और अब 21 जून को सूर्य ग्रहण लगने वाला है। ज्योतिषियों की दृष्टि से देखा जाए तो एक ही महीने में दो ग्रहण का लगना अशुभ माना जाता है, लेकिन इस साल में तो एक महीने के अंदर तीन ग्रहण लगेंगे। तीसरा ग्रहण 5 जुलाई 2020 को होगा, जो कि चंद्र ग्रहण होगा। इस साल लगने वाले छह ग्रहण में से चार चंद्र ग्रहण और दो सूर्य ग्रहण हैं। दो चंद्र ग्रहण हो चुके हैं। पहला 10 जनवरी को लगा था और दूसरा चंद्र ग्रहण 5 जून को लग चुका है। अब उसके बाद 21 जून को सूर्य ग्रहण लगने वाला है। आइए आपको बताते हैं कि सूर्य ग्रहण अपने साथ क्या फल लेकर आ रहा है। जैसा कि हमने आपको बताया कि ज्योतिष की दृष्टि से एक महीने में दो या दो से ज़्यादा ग्रहण शुभ नहीं माने जाते और ये ग्रहण भविष्य में आने वाली परेशानियों के बारे में सूचना देते हैं। 21 जून को सूर्य ग्रहण लग रहा है और उसके बाद 5 जुलाई को चंद्र ग्रहण लग रहा है। सूर्य ग्रहण में सूतक काल मान्य होगा और 21 जून को लगने वाला सूर्य ग्रहण मिथुन राशि में लग रहा है। इस कारण मिथुन राशि प्रभावित हो सकती है, यानी इन राशि के जातकों की परेशानियां बढ़ सकती है। वहीं ये लगने वाला ग्रहण देश के लिए प्राकृतिक आपदाएं लेकर आने वाला हो सकता है। इसके साथ ही सीमा पर विवाद की स्थिति बन सकती है। ये दो ग्रहण कई क्षेत्रों में हानि के कारण भी बन सकते हैं। सूर्य ग्रहण शुरू होने का समय सुबह दस बजकर बीस मिनट से होगा और ये ग्रहण दोपहर एक बजकर उनपचास मिनट पर खत्म होगा। ग्रहण का सूतक काल 20 जून की रात्रि नौ बजकर बावन मिनट से लग जाएगा और इसकी समाप्ति 21 जून दोपहर एक बजकर उनपचास मिनट पर हो जाएगी। ये साल का तीसरा ग्रहण है जो कि सूर्य ग्रहण है और इसके बुरे प्रभाव से बचने के लिए भगवान शिव और भगवान विष्णु की उपासना करना लाभप्रद हो सकता है, ताकि व्यक्तिगत परेशानियों के साथ ही सामाजिक और देश पर आने वाली बाधाओं से बचने की प्रार्थना की जा सके। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.